ओम शांति। आज 12 फरवरी 2023 है। बाबा के अव्यक्त रूप से चले महावाक्य है, उसकी रिवाइज डेट है 16 दिसंबर 1993। तो मुरली का सार है, सच्चे स्नेही बन एक बाप द्वारा सर्व संबंधों का साकार में अनुभव करो। तो बाबा ने आज कहा है कि सर्व बच्चे बाप के स्नेही तो है, लेकिन फिर भी बाबा ने तीन प्रकार के स्नेह में बच्चे को देखा। बाबा ने कहा एक वो बच्चे हैं जो स्नेह करने वाले हैं, दूसरे वो बच्चे हैं जो स्नेह को निभाने वाले हैं, और तीसरे वो स्नेही बच्चे हैं जो स्नेह में समाने वाले हैं। तो तीनों की बाबा ने पहचान अलग-अलग तरीके से से दी है। तो हम बाबा से ही आज बाबा के महावाक्य सुनते हैं। आज विश्व स्नेही बाप दादा अपने अति स्नेही और सदा बाप के साथी व सहयोगी आत्माओं को देख रहे हैं। बाबा कहते चारों ओर की सर्व ब्राह्मण आत्माएं स्नेही अवश्य है। स्नेह ने ब्राह्मण जीवन में परिवर्तन किया है। फिर भी बाबा कहते हैं कि स्नेही तीन प्रकार के हैं। एक है स्नेह करने वाले, दूसरे है स्नेह निभाने, और तीसरे है स्नेह में समाये हुए। तो समाना अर्थात समान बनना। बाबा कहते हैं स्नेह करने वाले कभी स्नेह करते हैं, लेकिन करते करते कभी स्नेह टूट जाता है और कभी जुट जाता है। इसलिए समय प्रति समय स्नेह जोड़ने में पुरुषार्थ करना पड़ता है। क्यों? क्योंकि बाप के साथ साथ और कहाँ भी स्नेह, चाहे व्यक्ति से चाहे प्रकृति के साधनों से, कहाँ भी बाबा कहते संकल्प मात्र भी स्नेह जुट जाता है। तो बाप से स्नेह करने वालों की लिस्ट में वो फिर वो बच्चा आ जाता है। तो स्नेह की निशानी है बिना कोई मेहनत के स्नेही के तरफ स्नेह स्वतः ही जाता है। स्नेह करने वाली आत्मा का हर समय, हर स्थिति, हर परिस्थिति में आधार अनुभव होता है। अगर साधनों से स्नेह है तो उस समय बाप से भी ज्यादा साधन का आधार अर्थात सहारा अनुभव होता है। तो बाबा कहते कि उस समय उस आत्मा के संकल्प में बाप का स्नेह याद भी आता है, सोचते भी है कि बाप का स्नेह श्रेष्ठ है, लेकिन इस साधन व व्यक्ति का आधार भी आवश्यक है। इसलिए दोनों तरफ स्नेह अधूरा हो जाता है।
और फिर क्या होता है, बार बार स्नेह जोड़ना पड़ता है। तो बाबा कहते हैं कि एक बल एक भरोसा के बजाय दूसरा भी भरोसा साथ साथ आवश्यक लगता है। इसीलिए बाप के स्नेह द्वारा जो सर्व प्राप्ति का अनुभव हो, उसके बजाय दूसरे सहारे द्वारा अल्पकाल की प्राप्ति अपने तरफ आकर्षित कर लेती है। तो इतना आकर्षित करती है जो उसी को ही आवश्यक समझने लगते हैं। लगाव नहीं समझते बाबा कहते हैं, लेकिन उसको सहारा समझते हैं। तो इसको कहा जाता है स्नेह करने वाले। तो बाबा ने स्नेह करने वाले के बारे में विस्तृत में समझाया है कि वो स्नेह करते हैं, लेकिन कभी-कभी क्या है, उसका स्नेह जुट जाता है, फिर कभी हाँ टूट जाता है, तो फिर जोड़ने में उसको मेहनत करनी पड़ती है। क्यों करनी पड़ती है? क्योंकि उनका फिर कनेक्शन कहीं किसी व्यक्ति के साथ या प्रकृति के साधनों के साथ जुट जाता है और उसको भी वो जरूरी समझता है, सहारा है ऐसा समझता है, तो फिर वहां लगाव हो जाता है, तो अल्पकाल की वो प्राप्ति की तरफ वो आकर्षित हो जाती है आत्मा। तो वो आत्मा स्नेह करने वाले की गिनती में आ जाती है। बाबा कहते हैं इसको कहते हैं स्नेह करने वाले। फिर आगे बाबा ने बताया कि दूसरे हैं स्नेह निभाने वाले। स्नेह करने के साथ साथ निभाने की भी उनमें शक्ति है। बाबा कहते हैं निभाना अर्थात स्नेह का रिस्पॉन्स देना, रिटर्न देना। तो स्नेह का रिटर्न है जो स्नेही बाप बच्चों से जो श्रेष्ठ आशाएं रखते हैं वो सर्व आशाएं प्रैक्टिकल में पूर्ण करना। तो निभाने वाले बहुत करके प्रैक्टिकल में करके दिखाते हैं, लेकिन बाबा कहते हैं सदा बाप समान अर्थात समाये हुए वो अनुभूति कभी होती है कभी नहीं होती है। फिर भी बाबा कहते हैं निभाने वाले समीप है लेकिन समान नहीं है। निभाने वाले को निभाने के रिटर्न में पदम गुणा हिम्मत और उमंग उत्साह की मदद विशेष बाप द्वारा मिलती है। तो इसलिए दूसरे जो है बाबा कहते हैं कि स्नेह को निभाने वाले हैं, मैं इसका मीन्स रिस्पॉन्स करने वाले हैं, रिटर्न देने वाले हैं। तो रिटर्न देने वाले को बाबा रिटर्न में क्या करते हैं, हिम्मत और उमंग की मदद दे देते हैं। फिर बाबा कहते हैं तीसरे जो है वो स्नेह में समाये हुए हैं, तो उन आत्माओं के नयनों में, मुख में, संकल्प में, हर कर्म में सहज और स्वतः स्नेही बाप का साथ सदा ही अनुभव होता है।
बाप उससे जुदा नहीं और वो बाप से जुदा नहीं। हर समय बाप के स्नेह के रिटर्न में प्राप्त हुई सर्व प्राप्तियों में संपन्न और संतुष्ट रहते हैं। इसीलिए और किसी भी प्रकार का सहारा उन्हों को आकर्षित नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि कोई न कोई अल्पकाल की प्राप्ति की आवश्यकता किसी और को सहारा बनाती है, अर्थात संपूर्ण स्नेह में अंतर डालती है। तो स्नेह में समाई हुई आत्माएँ सदा सर्व प्राप्ति संपन्न होने के कारण सहज ही एक बाप दूसरा न कोई इस अनुभूति में रहती है। तो बाबा कहते हैं कि स्नेही तो सभी है, लेकिन बाबा ने तीन प्रकार के स्नेही है ऐसा बताया। अब अब बाबा कहते हैं अपने से पूछो कि मैं कौन। अपने को तो बाबा कहते हैं जान सकते हैं ना कि मैं स्नेह करने वाले में हूँ, स्नेह निभाने वाले हूँ, कि स्नेह में समाई हुई आत्मा हूँ। बाबा कहते हैं चेक करो, अपने से पूछो कि मैं ये तीनों में कौन। बाबा कहते हैं स्नेह है तभी स्नेह के कारण ब्राह्मण जीवन में चल रहे हैं। ऐसे तो बाबा कहते हैं सब बच्चे स्नेही है, लेकिन स्नेह के साथ निभाने की शक्ति इसमें नंबरवार बन जाते हैं। स्नेह के साथ शक्ति की भी आवश्यकता है। बाबा कहते हैं स्नेह में जिसमें स्नेह और शक्ति दोनों का बैलेंस है वो ही बाप समान बनता है। अंडरलाइन। तो ऐसे समाई हुई आत्माओं का अनुभव यही होगा, बाप के स्नेह से दूर होना ये मुश्किल है। समाना सहज है और दूर होना मुश्किल है, क्योंकि समाई हुई आत्माओं के लिए एक बाप ही संसार है, उनका संसार ही बाप है। बाबा कहते हैं कि संसार में आकर्षित करने वाली दो ही बातें हैं, एक व्यक्ति का संबंध और दूसरा भिन्न भिन्न वैभवों व साधनों द्वारा प्राप्ति होना। तो समाई हुई आत्मा के लिए सर्व संबंध के रस का अनुभव एक बाप द्वारा सदा ही होता है। सर्व प्राप्तियों का आधार एक बाप है, न कि वैभव व साधन। उनको वैभव व साधन कुछ भी आकर्षित नहीं कर सकता। किसको? जो बाप के स्नेह में समाये हुए हैं उन आत्माओं को, उन बच्चों को। तो बाबा कहते हैं कि वैभव व साधन क्या है? रचना है, और बाप है रचयिता। जिसका आधार रचयिता है उसको रचना द्वारा अल्पकाल के प्राप्ति का स्वप्न मात्र भी संकल्प नहीं हो सकता है।
बाप दादा को कभी-कभी बच्चों की स्थिति को देख करके हंसी आती है, क्योंकि आश्चर्य तो कह नहीं सकते। बाबा कहते हैं फुल स्टॉप है। चलते चलते बीज को छोड़ टाल टालियों में आकर्षित हो जाते हैं। बाबा बच्चों की स्थिति, बच्चों के खेल बाबा देखते हैं, तो बाबा कहते हैं कि बीज जो है ना, बीज आकर्षित नहीं करता है, और जो टाल टालियां जो शोभनिक होती है ना, वो आकर्षित हो जाती है। कोई आत्मा को आधार बना लेते हैं, कोई साधनों को आधार बना लेते हैं। क्यों? क्योंकि बीज का रूप रंग शोभनिक नहीं होता और टाल टालियों का रूप रंग बड़ा शोभनिक होता है। टाल टाली माना बाबा समझाते हैं आगे कि देहधारी के संबंध का आधार देहबान में सहज अनुभव होता है और बाप का आधार देहबान से परे होने से अनुभव होता है। ये बाबा बीज है, दिखता नहीं है ना, इसलिए बाबा कहते हैं कि बाबा का बाबा का आधार जो है वो देहबान से परे होने से अनुभव होता है। तो देहबान में आने की आदत तो है ही। बाबा कहते हैं कि न चाहते भी हो सकते हैं, इसलिए देहधारी के संबंध का आधार व सहारा सहज अनुभव होता है। समझते भी है कि ये ठीक नहीं है, फिर भी बाबा कहते सहारा बना लेते हैं। तो बाप दादा देख देख फिर क्या करते हैं, मुस्कुराते रहते हैं। उस समय की स्थिति बाबा कहते हैं हंसाने वाली होती है। जैसे आप लोग क्लासेस में व भाषणों में एक तोते की कहानी सुनाते हो ना, बाबा कहते हैं उसको मना किया कि नल के ऊपर नहीं बैठो, लेकिन वो नल के ऊपर बैठ करके ही बोल रहा था। वो तोते का नाम था गंगाराम। बाबा कभी नाम देते हैं कि गंगाराम नल के ऊपर नहीं बैठो, तो वो नल के ऊपर बैठ के बोलेगा कि गंगाराम नल के ऊपर नहीं बैठो। तो बाबा कहते हैं ऐसे बच्चे भी उस समय मन में अपने आप से एक तरफ यही सोचते रहते हैं कि एक बाप दूसरा न कोई, बार बार अपने आप से रिपीट भी करते रहते हैं। लेकिन बाबा कहते हैं साथ साथ फिर ये भी सोचते हैं कि स्थूल में तो सहारा चाहिए। तो उस समय बाबा कहते हंसी आएगी ना, और उस समय फिर माया भी क्या करती है, चांस लेती है। बुद्धि को ऐसा परिवर्तन करेगी जो झूठा सहारा ही सच्चा सहारा अनुभव होगा। बाबा कहते हैं जैसे आजकल झूठा सच्चे से भी ज्यादा अच्छा लगता है ना, इमिटेशन की चीज हाँ सच्चे सोने से अच्छी लगती है, चमकदार होती है। तो ऐसे बाबा कहते हैं उस समय रॉन्ग राइट अनुभव होता है, और वो रॉन्ग बात, झूठा सहारा, उसको पक्का करने के लिए व झूठ को सच्चा साबित करने के लिए, जैसे कोई भी कमजोर स्थान होता है ना, तो उसको मजबूत करने के लिए फिर पिलर्स लगाए जाते हैं। तो माया भी कमजोर संकल्प को मजबूत बनाने के लिए बहुत रॉयल पिलर्स लगाती है।
बाबा कहते हैं क्या पिल्लर लगाती है? माया यही संकल्प देती है कि ऐसा तो होता ही है। फिर, फिर और क्या सोचते हैं, कई बड़े बड़े भी ऐसे ही करते हैं, ऐसे ही चलते हैं, या कहते हैं अभी तो पुरुषार्थ ही है, संपूर्ण तो हुआ नहीं है, तो जरूर अभी कोई ना कोई कमी रही ही है, आगे चलकर संपूर्ण बन जाएंगे। तो बाबा कहते हैं ऐसे ऐसे व्यर्थ संकल्प रूपी पिलर्स कमजोरी को मजबूत कर देते हैं। तो ऐसे पिल्लर का आधार नहीं लेना। देखो बाबा ने सावधान किया, बाबा ने पांच बातें बताई कि ये जो पांच बातें आप सोचते हो ना, वो क्या है, हम संकल्प के पिल्लर को कमजोर कर देते हैं। बाबा कहते हैं समय आने पर ये आर्टिफिशियल पिल्लर फिर धोखा दे देते हैं। सर्व संबंधों का सहारा एक बाप सदा रहे, ये अनुभव कम करते हो। तो इस सर्व संबंधों के अनुभव को बाबा कहते हैं अभी बढ़ाओ। सर्व संबंधों की अनुभूति कम होने के कारण कहीं न कहीं अल्पकाल का संबंध जुट जाता है। फिर बाबा कहते हैं स्थूल जीवन में भी स्थूल रूप का सहारा व हर परिस्थिति में स्थूल रूप का सहयोग देने वाला सहारा बाप है, ये अनुभव और बढ़ाओ। ऐसा नहीं कि बाप तो है ही सूक्ष्म में सहयोग देने वाला, बाबा निराकार है, आकार है, साकार तो है ही नहीं। बाबा कहते लेकिन हर संबंध को साकार रूप में अनुभव कर सकते हो, साकार स्वरूप में साथ का अनुभव कर सकते हो। तो इस अनुभूति को गहराई से समझो और स्वयं को इसमें मजबूत करो। बाबा कहते हैं तो व्यक्ति वैभव व साधन अपने तरफ आकर्षित नहीं करेंगे। तो एक बाप, एक बल, एक भरोसा, एक बाप का सहारा ही बाबा कहते हैं अनुभव करो। साधनों को निमित्त मात्र कार्य में लाना, बाबा मना नहीं करते हैं। बाबा कहते हैं साधनों को यूज करो, लेकिन निमित्त मात्र उसको यूज करते हैं। हमारी कॉन्शियसनेस को बदल देने की है, बाबा वो याद दिलाते हैं कि साधनों को निमित्त मात्र कार्य में लाना, वह साक्षी हो सेवा प्रति कार्य में लगाना, ऐसी अनुभूति को बाबा कहते हैं बढ़ाओ, उनको सहारा नहीं बनाओ, उसको साधन मात्र हम निमित्त मात्र यूज करते हैं, लेकिन बाबा कहते हैं उस, वो सहारा नहीं बनना चाहिए, वो निमित्त मात्र हो। इसको कहा जाता है स्नेह में समाई हुई समान आत्मा। तो बाबा कहते हैं अपने से सोचना कि मैं कौन, हाँ, समझा? बाबा ने पूछा। बाबा के समझा में बहुत बड़ा रहस्य भरा हुआ है। तो बाबा ने इत-, इतनी सारी समझा नहीं दी, तो हमें चेक करना है कि हम कैसी आत्मा है, हम स्नेह करने वाली है, स्नेह को निभाने वाली है, या स्नेह में समाने वाली आत्मा है। स-, स्नेह में समाने वाली आत्मा के लिए बाबा ने कितना अच्छी तरह से समझाने दी, इसको स्नेह में समाई हु-, हुई आत्मा कहा जाता है। तो अच्छा, तो बाबा भी याद प्यार देते हैं। मुरली यहाँ समाप्त होती है। बाबा कहते हैं पहले जो सदा स्नेह में समाये हुए समान आत्माओं को, बाबा किसको याद प्यार देते हैं? सब अपने को चेक करें। पहला, सदा स्नेह में समाये हुए समान आत्माओं को। दूसरा, सदा एक बाप से सर्व संबंध का अनुभव करने वाली आत्माओं को। तीसरा, सदा एक बाप को आधार मूर्त सच्चा सहारा अनुभव करने वाली आत्माओं को। और चौथा, सदा सर्व प्राप्ति रचता बाप द्वारा अनुभव करने वाली आत्माओं को। और पांचवा, सदा सहज स्वतः एक बल एक भरोसा अनुभव करने वाली सच्चे स्नेही आत्माओं को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते। फिर अभी दादियों के साथ मुलाकात है। हाँ, बाबा दादियों से मिलते हैं। बाबा दादियों से बात करते हैं कि सदा समाये हुए हैं या याद करने की मेहनत करनी पड़ती है, सिवाय एक बाप के और कोई दिखाई देता। जब कहानियां सुनते हो तो हंसी आती है ना। बाबा कहते कहानी जब तक चलती है तब तब तक समझ में नहीं आती, और जब कहानी समाप्त होती है तो सोचते हैं कि ये क्या हुआ, मैं ही थी या और कोई था। ऐसे भी सोचते हैं कि, क्योंकि बाबा कहते हैं उस समय परवश होते हैं ना, तो परवश को अपना होश नहीं होता है। जब अपना होश आता है तो फिर आगे बढ़ने का जोश भी आ जाता है। अच्छा, फिर बाबा कहते हैं कि संगठन बढ़ता जा रहा है और बढ़ता ही रहेगा, और आप निमित्त आत्माएं ये सब खेल देख हर्षित होते रहते हो। बाबा कहते हैं सभी चल रहे हैं, कोई चल रहा है, कोई उड़ रहा है, और आप लोग क्या करते हो? हाँ, बाबा पूछ रहे दादियों को कि उड़ते उड़ते साथ में औरों को भी उड़ा रहे हो, क्योंकि रहम दिल बाप के आप रहम दिल आत्माएं बन गए तो रहम आता है ना, घृणा नहीं आती लेकिन रहम आता है। हाँ, बाबा कहते हैं औरों के ऊपर रहम आता है ना, आप उड़ते रहो और औरों को भी साथ में रहम दिल बन करके उड़ाते रहो।
और ये रहम ही दिल के प्यार का काम करता है। अच्छा, जो भी चल रहा है अच्छे से अच्छा चल रहा है। हाँ, बाबा ने सर्टिफिकेट दे दिया। बाबा कहते अथक बन सेवा कर रहे हैं। हाँ, अथक बन सेवा कर रहे हैं ना, निमित्त आत्माओं के अथकपन को देख बाबा कहते सब में उमंग आता है। बाबा कहते आप निमित्त हो तो आपको देख के आप अथक सेवा करते हो ना, तो आपको देख के हाँ और साथियों को भी उमंग आता है। फिर अव्यक्त बाप दादा की पर्सनल मुलाकातें हैं। फिर बाबा पहले पर्सनल मुलाकात करते थे, तो उसमें बाबा ने क्या बताया कि साधारणता को समाप्त कर विशेषता के संस्कार नेचुरल और नेचर बनाओ। बाबा कहते हैं अभी साधारणता को छोड़ो और विशेषता के संस्कार आपके नेचुरल हो, नेचर बन जाए। हाँ, तो उसको बहुत विस्तार से बाबा ने समझाया है। बाबा कहते कि अपने को सदा संगम युग के रूहानी मौजों में रहने वाले और अनुभव अनु, रहने वाले अनुभव करते हो। संगम युग मौजों का युग है, तो रूहानी मौज में आप हो, ऐसा अनुभव करते हो, बाबा पूछ रहे हैं। मौजों में रहते हो व कभी मौज में और कभी मूंझते भी हो, या सदा मौज में रहते हो, क्या हालचाल है? बाबा कहते कभी कोई ऐसी परिस्थिति आ जाए व ऐसी कोई परीक्षा आ जाए तो मूंझते हो? हाँ, तो किसी ने जवाब दिया कि थोड़े टाइम के लिए मूंझ जाते हैं। बाबा कहते हैं और उस थोड़े टाइम में अगर आपको काल आ जाए तो फिर क्या होगा? बाबा पूछ रहे हैं, मूंझते हो थोड़े टाइम के लिए और उसी टाइम में यदि काल आ जाए, मीन्स आपका लास्ट समय आ जाए तो फिर क्या होगा? अकाले मृत्यु का तो समय है ना अभी, तो थोड़ा समय भी अगर मौज के बजाय मूंझते हैं और उसी समय अंतिम घड़ी हो जाए तो अंतमति स्वगति क्या होगी? इसलिए बाबा सुनते रहते हो ना, बाबा कहते हैं इसलिए सुनते रहते हो ना कि सदा एवर रेडी। इसलिए बाबा अचानक और एवर रेडी का पार्ट पक्का कराते हैं। बाबा कहते हैं एवर रेडी का मतलब क्या है? क्या हर घड़ी ऐसे एवर रेडी हो? कोई भी समस्या संपूर्ण बनने में विघ्न रूप नहीं बने। अंत अच्छी तो भविष्य आदि भी अच्छा होता है। हाँ, अभी अंत होगी तो बाबा कहते हैं आपका भविष्य भी अच्छा होगा। तो एवर रेडी का पार्ट इसलिए पढ़ाया जा रहा है। बाबा कहते हैं कि कभी भी अंतिम घड़ी आ सकती है, इसलिए एवर रेडी रहो। ऐसे नहीं सोचो कि थोड़ा समय होता है, लेकिन बाबा कहते थोड़ा समय भी, एक सेकंड भी धोखा दे सकता है।
वैसे सोचते हैं कि ज्यादा टाइम नहीं चलता, ऐसा दो चार मिनट चलता है, लेकिन एक सेकंड भी धोखा देने वाला हो सकता है। तो बाबा कहते हैं मिनट की तो बात ही नहीं सोचो, क्योंकि सबसे वैल्यूएबल आत्माएं हो आप, अमूल्य हो। अमूल्य आत्माओं का कोई दुनिया वालों से मूल्य नहीं कर सकते। दुनिया वाले तो आप सबको बाबा कहते हैं साधारण समझेंगे, लेकिन आप साधारण नहीं हो, आप विशेष आत्माएं हो। देखो ये भगवान सर्टिफिकेट दे रहे हैं कि आप साधारण नहीं हो, विशेष आत्माएं हो। तो विशेष आत्मा का अर्थ ही है जो भी कर्म करे, जो भी संकल्प करे, जो भी बोल बोले, वो हर बोल हर संकल्प विशेष है, साधारण नहीं हो। बाबा कहते समय भी साधारण रीति से नहीं जाए, हर सेकंड और हर संकल्प आपका विशेष हो। इसको कहा जाता है विशेष आत्मा। तो विशेष करते करते साधारण नहीं हो जाए, ये चेक करो। कई ऐसे सोचते हैं कि कोई गलती नहीं की, कोई पाप कर्म नहीं किया, कोई वाणी से भी ऐसा उल्टा सुल्टा शब्द नहीं बोला, लेकिन बाबा कहते हैं भविष्य और वर्तमान श्रेष्ठ बनाया, बुरा नहीं किया लेकिन अच्छा किया। सिर्फ ये नहीं चेक करो कि बुरा नहीं किया, लेकिन बुरे की जगह पर अच्छे से अच्छा किया या साधारण हो गया, बाबा कहते वो चेक करो। तो ऐसे साधारणता नहीं हो, बाबा कहते श्रेष्ठता हो। नुकसान नहीं हुआ लेकिन जमा हुआ। हाँ, बाबा पूछ रहे हैं कि कोई नुकसान नहीं हुआ लेकिन जमा कुछ हुआ, क्योंकि जमा का समय तो अभी है ना। अभी का जमा किया हुआ भविष्य अनेक जन्म खाते रहेंगे, तो जितना जमा होगा उतना ही खाएंगे ना। अगर कम जमा किया तो कम खाना पड़ेगा, अर्थात प्रारब्ध कम होगी। हाँ, बाबा कहते हैं लेकिन लक्ष्य है श्रेष्ठ प्रारब्ध पाने का, या साधारण भी हो जाए तो कोई हर्जा नहीं। बाबा कहते हैं स्वर्ग में तो आ ही जाएंगे, दुख तो होगा नहीं वहां, साधारण भी बने तो क्या हर्जा। तो बाबा पूछ रहे हैं अभी कि हर्जा है या चलेगा, तो चेक करो कि हर सेकंड हर संकल्प विशेष हो। बाबा ने कहा साधारणता को समाप्त करो। जैसे आधा कल्प के देहभान का अभ्यास नेचुरली न चाहते हुए भी चलता रहता है ना, तो देह अभिमान में आना नेचुरल हो गया है ना। ऐसे बाबा कहते हैं देही अभिमानी अवस्था नेचुरल और नेचर हो जाए। तो इसलिए बाबा उसका अभ्यास करा रहे हैं कि बच्चे अपने को देही अभिमानी हाँ, होने का अभ्यास करो। कोई भी कर्म करते हैं तो मैं आत्मा इस देह की कर्मेंद्रियों के द्वारा कर्म करा रही हूँ, वो स्थिति को देही अभिमानी स्थिति कहा जाता है। तो बाबा कहते हैं वो अवस्था नेचुरल होनी चाहिए। और जो नेचर होती है ना वो स्वतः ही अपना काम करती रहती है, सोचना नहीं पड़ता है, बनाना नहीं पड़ता है। बाबा कहते हैं करना नहीं पड़ता है, लेकिन वो स्वतः हो ही जाती है। तो ऐसे विशेषता के संस्कार नेचर बन जाए। बाबा कहते हैं और हर एक के दिल से निकले, ऐसे नहीं कि मेरी नेचर ये है, मेरी नेचर ये है ही नहीं। हर एक के मुख से, मन से यही निकले कि मेरी नेचर है ही विशेष आत्मा के विशेषता की। तो ऐसे है या मेहनत करनी पड़ती है? बाबा कहते कि विशेषता की नेचर नेचुरल हो जानी चाहिए। तो जो नेचर होती है ना उसमें मेहनत नहीं होती है। किसी की नेचर, फिर बाबा एग्जाम्पल देते हैं, किसी की नेचर रमणीक है तो वो स्वतः ही रमणीकता चलती ही रहती है ना, उसको पता भी नहीं पड़ेगा कि मैंने क्या किया। कोई कहेगा तो भी कहेंगे कि मैं क्या करूं, मेरी नेचर ही है। तो बाबा कहते हैं विशेषता की भी ऐसी नेचर हो जाए। कोई पूछे आपकी नेचर क्या है, तो सबके दिल से निकले कि हमारी नेचर है ही विशेषता की। साधारण कर्म की समाप्ति हो गई। क्यों? बाबा कहते हैं क्योंकि मर्जीवा हो गए ना, तो साधारणता से मर गए, विशेषता में जी रहे हैं, माना नया जन्म हो गया। तो साधारणता पास्ट जन्म की नेचर है। बाबा कहते अभी ये ब्राह्मण जीवन की नहीं है, क्योंकि ये नया जन्म ले लिया, तो नए जन्म की नेचर विशेषता है, ऐसे अनुभव हो। तो बाबा पूछ रहे हैं कि अभी क्या करेंगे? साधारणता की समाप्ति, संकल्प में भी साधारणता नहीं। कि बाबा माताओं से बात करते हैं, माताएं मौज में रहती हो, कितना भी कोई मुंझाने की कोशिश करे लेकिन आप मौज में रहो। मुंझाने वाला मुंझ जाए लेकिन आप नहीं मुंझो। क्यों? क्योंकि अज्ञानियों का काम है मुंझाना और ज्ञानियों का काम है मौज में रहना। तो वो अपना काम करे और आप अपना काम करो, सदा मौज का अनुभव करो, तब तो फलक से कह सकेंगे ना। बाबा कहते होंगे तभी तो कह सकेंगे ना, यदि आप मौज में होंगे तो कह सकेंगे, जो होगा नहीं तो कह नहीं, कह भी बाबा कहते नहीं सकता है। चैलेंज कर सकते हो, हम मूंझने वाले नहीं है क्योंकि विशेष आत्माएं हैं। तो बाबा कहते हैं क्या याद रखेंगे, मौज में रहने वाली विशेष आत्मा है। तो ऐसी हिम्मत वाले हो ना, बाबा पूछ रहे हैं, हिम्मत वालों को मदद स्वतः मिलती है। तो बाबा कहते हैं कि आपका हिम्मत का एक कदम तो बाबा की मदद हजार कदम की। अच्छा, तो शुक्रिया बाबा इतनी मीठी मीठी मुरली के लिए। हम बच्चों का माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। फिर आज के लिए वरदान दिया है बाबा ने कि सहज विधि द्वारा विधाता को अपना बनाने वाले सर्व भाग्य के खजानों से भरपूर भव। बाबा ने वरदान दे दिया, सर्व खजानों के भाग्य से भरपूर भव। लेकिन कौन बन सकता है? बाबा कहते हैं कि जो सहज विधि के द्वारा विधाता को अपना बना लेता है। सहज विधि क्या है तो उसको बहुत अच्छी तरह से डिटेल में समझाया है बाबा ने। बाबा कहते हैं कि भाग्य विधाता को अपना बनाने की विधि है बाप और दादा दोनों के साथ संबंध। ऐसा नहीं खाली बाप के साथ संबंध और दादा के साथ संबंध नहीं, बाबा कहते हैं दोनों के साथ संबंध। बाबा फिर देखो बाबा को सब पता है। बाबा कहते हैं कई बच्चे कहते हैं कि हमारा तो डायरेक्ट निराकार से कनेक्शन है, साकार ने भी तो निराकार से ही पाया, तो हम भी उनसे सब कुछ पा लेंगे। तो साकार कौन? ब्रह्मा बाबा। हाँ, कभी कोई कहते हैं ना we don't care Brahma बाबा के लिए, कि वो भी तो शिव बाबा को याद करता है, उनको भी तो शिव बाबा से प्राप्ति होती है, तो क्यों नहीं हम डायरेक्ट शिव बाबा से ही सब कुछ पा लें। बाबा कहते हैं लेकिन ये खंडित चाबी है, क्योंकि खंडित चाबी से ताला नहीं खुलता, ताला नहीं खुलेगा तो खजाना भी नहीं मिलेगा। बाबा कहते हैं सिवाय ब्रह्मा कुमार कुमारी बनने के भाग्य बन नहीं सकता, ब्रह्मा के बच्चे बनने पड़ते हैं, तभी ब्रह्मा के थ्रू भाग्य विधाता हमें हमको भाग्य हमारा बना सकते हैं। बाबा कहते हैं साकार के बिना सर्व भाग्य के भंडारे का मालिक बन नहीं सकते, क्योंकि भाग्य विधाता भाग भाग्य बांटते ही है ब्रह्मा द्वारा। हाँ, तो भाग्य विधाता आया है और ब्रह्मा के द्वारा हमें भाग्य बांट रहा है। कैसे बांट रहा है? क्योंकि वो तो निराकार है, वो तो हमें ज्ञान से ज्ञान रत्न देते हैं और वो रत्नों का हमें स्वरूप बनाते हैं, तभी हमारा भाग्य बनता है। तो क्या साकार का मुख के बिना वो हमें ज्ञान कैसे दे सकता है? हमें इतना जो, हाँ बाबा कहते हैं, देवताई गुण क्या है, देवताई शक्ति क्या है, उसकी स्मृति हमें दिलाते हैं और उसका अभ्यास करा करा के वो शिक्षा देके उसका हमें स्वरूप बना देते हैं। तो उसके लिए ब्रह्मा का मुख तो वो यूज करते हैं, साकार माध्यम नहीं होता तो निराकार हमें मिलता कैसे और भाग्य कैसे बांटता। इसलिए बाबा कहते हैं ये विधि है कि जिस माध्यम में से वो हमें भाग्य दे रहा है, पहले उनको भी अपना बनाना है और साथ साथ निराकार तो है ही अपना। तो बाबा कहते हैं साकार और निराकार दोनों को अपना बनाएंगे तभी भाग्य मिलेगा। तो विधि को जानकर सर्व भाग्य के खजाने से बाबा कहते हैं भरपूर बनो। ये स्लोगन है, स्वयं से, सेवा से और सर्व से संतुष्टता का सर्टिफिकेट लो, तब सिद्धि स्वरूप बनेंगे। बाबा कहते हैं कि है सिद्धि स्वरूप आप कब बन सकते हैं? कि जब आप स्वयं से भी संतुष्ट हो, फिर ये रूहानी सेवा से भी संतुष्ट हो और सर्व द्वारा भी आपको सर्टिफिकेट मिले संतुष्टता का, मीन्स आपके वाणी से, व्यवहार से, वर्तन से और सर्व आत्माएं भी आपके संबंध में आने वाले सब भी आपसे संतुष्ट हो और संतुष्टता का सर्टिफिकेट दे, तभी आप सिद्धि स्वरूप बन सकते हो। शुक्रिया बाबा। तो बाबा को दो मिनट हम याद करते हैं। ओम शांति।